आप सभी दशकों का हमारे चैनल में स्वागत है अगर आप चैनल में नए है और आप रहस्यों और देश दुनिया की अजीबों गरीब जानकारी पाना चाहते है तो नीचे सब्सक्राइब बटन पर किक करें आप भी आसमान में ऊपर उटते हुए हवाई जहाजों को देखते होंगे उसे देखकर आपके मन में कई प्रकार के सवाल आते होंगे कि इसमें हम कब बैठेंगे या फिर इसमें जो इंधन पड़ता है उस हिसाब से यहें कितना चलता है आज के समय में हवाई जहाद से सफर करना आम हो गया हो और सस्ता भी हो गया है भार्तिय रेल्वे की हालत आप सभी अच्छे से जानते ही होंगे आम आदमी भी ट्रेन लेट होने के कारण हवाई जहाद से सफर करना उचित समझता है आप में से बहुत लोगों में हवाय जहाद में सफ़र भी किया होगा लेकिन आपने कभी यह जानने की कोशिश नहीं की यही की आखिर इतना भारी भरकम जहाद चलता कैसे होगा इसमें कितना इंदन खर्च होता होगा या फिर यह एक लीटर के हिसाब से कितना चलता है तो आज हम आपको यहीं बताएंगे की एक लीटर में हवाई जहाज कितना चलता है तो आएए बताते हैं आपको आपको जानकारी के लिए बतादे की बोईंग 747 जैसे विमान प्रती सेकन में लगभग 4 लीटर इंदन खर्च करते हैं बतादे की 10 खंटे की उरान भरने के बाद ये करीब 1,50,000 लीटर तक इंदन खर्च कर सकते हैं बोईंग की वेबसाइट के अनुसार बोईंग 747 एक किलोमीटर में लगभग 12 लीटर इंदन खर्च करता है आपको भले ही यह सुनने में अजीब लग रहा होगा लेकिन यह सच है जानकारी के लिए बता दे की बोईंग 747 में एक बार में 560 लोगों को ले जाया जा सकता है आशा करती में दोस्तों आपको हमारा आर्टिकल पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो अपना थोटा सा समय देकर इस इंफिमेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करे और अगर आप किसी विशेश टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके बता दीजे और आप जो मीचे सब्सक्राइब बटन देख रहे हैं उस पर क्लिक कर दे और घंटा बजा दे तो फ्रेंट चलो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ हैं